पैसा वापस ना करने का रीजन था क्योंकि पैसेगी विवस्था नहीं थी अचानक से जोब चले गई थी और पूरे तरीके से रिकवरी एजेंटों को अपनी प्रोलम बता रहे थे रिकवरी एजेंट पूरे तरीके से प्रोलम सुनने के लिए तैयार नहीं थे अब अचानक से recovery agent का call आया है और recovery agent बोल रहा है मैं तेरे घर पर 5 मिनट के अंदर police को लेकर के आ रहा हूँ हमारी loan application पूरे तरीके से जितने भी defolter थे जिनोंने भी loan default किया है उनके घर पर police के थुरू loan की recovery करा रही है क्या तू जानता नहीं है अब ऐसा भी एक नया नियम आ चुका है लोन की recovery पुलिस करेगी जो भी pen card आधार card और केवल एक selfie के बेस पर ही loan दे देते हैं दोस्तों ऐसा मेरे subscriber ने मुझे email किया और जैसे ही उसने email किया उसकी मैंने email पढ़ी और email पढ़ते ही मैंने उससे का भाया अपना तु मेरे को contact number दे उसने अपना contact number दिया मैंने उससे बात की और उसने सारी यह जो बात थी मुझे बताई इस बात को लेकर के मैं काफी मतलब परिशान हो गया कि यार लोग इतना भी लोगों को डरा सकते हैं फिर उसके बाद में recovery agent से भी मैंने conference पर बात की और उससे पूछा भहिया तो कौन सी company का है उसने बताया किस्त finance तो अब आप बच्चे रहें ये loan application वाले किसी भी हद तक जा सकते हैं loan recovery करने के लिए पूरी तरीके से ये ऐसी धंकी भी व्यक्तियों को दे रहे हैं कि आपकी घर पे पूलिस आ रही है loan recovery करने के लिए दो साल बाद अब company बड़ा action लेने जा रही है तो ऐसे हरकते जो भी की जा रही है ये पूरे तरीके से गलत हैं चाहे कोई किस्त है चाहे कोई भी application है ऐसा नहीं कर सकती ये सिर्फ और सिर्फ पैसा निकालने के लिए इस प्रकार की टुची और घटी आरकत कर रहे हैं मेरे कई ऐसे subscribers हैं जो loan application से loan ले तो लेते हैं लेकिन उनका जब वापस नहीं कर पाते हैं तो उन्हें ऐसे recovery agent डराते हैं दोस्तो आपको अकसर कहता हूँ अगर कोई loan application RBI से authorized है pen card, आधार card और cable selfie के base पर loan दे रही है पैसा है तो पैसा दे करके पीछा चुटाओ नहीं है, tension free रहो कोई जिक्कत परिशानी आपको नहीं आएगी और कोई भी loan application ऐसे पुलिस को नहीं बेच सकती पुलिस का काम है, loan order को maintain करके रखना ना कि इन घटिया लोगों का loan recover करना बाबाई, take care, जहिन, वंदे मातरम